Hello everyone, I welcome all of you to my fourth lecture. आज Economics का हम चौथा लेक्चर करेंगे। तो इस लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले पिछली बार जो एमसीक्यूज़ पहले सेट के एमसीक्यूज़ मैंने लाए थे उनके आंसर्स यहाँ पे है, ठीक है। तो कल भी मैंने कुछ एमसीक्यूज़ पोस्ट किए हैं, उनके आंसर्स मैं आपको नेक्स्ट क्लास में प्रोवाइड करूँगा, ठीक है। तो उस दिन पहला एमसीक्यू था which of the following are tangible objects, तो आंसर उसका बी था milk and gold. What produces other goods and services, second part उसका फर्स्ट था resources, the problem of choice arises due to limited resources, ठीक है, थर्ड पार्ट। तो I hope कि आपने ये एमसीक्यूज़ किए होंगे और इनको ट्राई किया होगा। तो अगर कोई डाउट है इनमें या जो मैंने कल पोस्ट किए तो you can ask me, ठीक है। तो अब आज हम स्टार्ट करेंगे। पिछली बार हमने डिस्कस किया था मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन, हमने इंडिफरेंस कर्व मैप को कंप्लीट किया, ठीक है। तो देखिए पिछली बार मैंने आपको बोला था ये भी कि परफेक्ट सब्सटीट्यूट्स की जो मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन है वो जो है वो कांस्टेंट रहती है, उसका जो रेशो है वो सेम रहता है। इसका मतलब यह है कि देखिए यहाँ पे फाइव रुपी नोट है और फाइव रुपी कॉइन है। अगर आपको मतलब किसी दुकानदार के पास जाओगे आप, चाहे वो आपको फाइव रुपी का नोट दे दे या फाइव रुपी की कॉइन they they, you will be indifferent towards this. तो आपकी जो उस पर उससे सेटिस्फेक्शन लेवल पे कोई सेम कोई असर नहीं पड़ेगा। आप ये नहीं कहोगे कि मुझे अगर आप पाँच रुपये कॉइन दोगे तो अगर आप इस इसके बदले मुझे फाइव रुपी नोट्स दोगे तो मुझे फाइव रुपी कॉइन के बदले eight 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 rupee notes चाहिए, ऐसा आप करोगे नहीं। सिंपल सी बात है। अगर आपको फाइव कॉइन ज़रूरत है, मतलब सपोज ट्वेंटी रुपीज़ आपको किसी दुकानदार के पास वापस चाहिए, तो suppose he is giving you five coins, ठीक है। क्या आप ये कहोगे कि अगर आप नोट्स दोगे तो मुझे आठ नोट्स चाहिए? कहोगे नहीं। लेकिन हाँ, जब हम वहाँ बात कर रहे थे नॉर्मल गुड्स में, ठीक है, बनानाज और सॉरी जहाँ पे हम हाँ जैसे बनानाज और मैंगोज़ की बात कर रहे थे, इसमें क्या हो रहा था, जब मैंगोज़ डिक्रीज़ हो रही थी तो बनानाज का नंबर इंक्रीज़ हो रहा था, ठीक है। लेकिन ये ये तो मतलब मैंगोज़ अगर मतलब ट्वेल्व से थ्री आ रही थी, ठीक है, ट्वेल्व से नहीं सपोज नाइन, तो बनानाज का इंक्रीज़ एक यूनिट बनाना का इंक्रीज़ हो रहा था, ठीक है। तो इनका जो मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन है वो डिफरेंट आ रहा था, ठीक है। जैसे पहले माइनस थ्री बाई वन ऐसे ही कुछ, वो मैंने पिछले लेक्चर में सब समझाया है, you can watch that lecture, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अब क्या होगा, आज का जो टॉपिक है, जो अब परफेक्ट सब्सटीट्यूट्स होंगे तो उनकी जो मार्जिनल रेट ऑफ सब्सटीट्यूशन है वो सेम रहेगी, उसका रेशो जो है सेम आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे एग्जांपल ले लीजिए, देखिए मैं इस टेबल को डिस्कस करूँगा, ठीक है।
अब representation of marginal rate of substitution in perfect substitutes, ठीक है। देखिए ऊपर वाली, ऊपर वाला जो टेबल है जिसमें कॉम्बिनेशन है, फिर quantity of five rupee notes, quantity of five rupee coins and then M R S, ठीक है। इस टेबल को मैं कर्व से आपको थोड़ा समझाता हूँ, ठीक है। देखिए ये हमारी वाई एक्सिस है और ये हमारी एक्स एक्सिस है, ठीक है। देखिए पहला टोटल जो मतलब कंज्यूमर को लेना है, कितना लेना है, फाइव रुपी नोट एक और five rupee coin eight, eight and one, तो कितना हुआ टोटल एट इंटू फाइव कितना हुआ ये टोटल फोर्टी, और यहाँ वन कितना हुआ total forty five, forty five consumer को चाहिए, ठीक है। अब तो फोर्टी फाइव रुपीज़ अगर दुकानदार आपको देगा, वो आपको चाहे एक रुपये, एक रुपये का नोट दे और एट कॉइन्स दे, ठीक है। उसको अगर हम प्लॉट करेंगे, ठीक है, सपोज़ यहाँ पे एट रुपी कॉइन, ओके, और यहाँ पे मानिए आप एक रुपी नोट, उसके बाद seven rupees coins and two rupees note, okay, उसके बाद छः rupees coins and three rupees note, ठीक है, उसके बाद फोर एंड फाइव, ठीक है। देखिए अब मेरी बात ध्यान से सुन लेना, पिछली बार हमने जब किया था यहाँ पे देखिए चेंज कितना आया, चेंज नीचे गिरा ना, ठीक है, तो चेंज आएगा delta <coughs> Y upon delta X, ठीक है, delta Y upon delta X. अब देखिए तो कंज्यूमर को चाहिए फोर्टी फाइव, अब वो वन से टू गया, ठीक है, और यहाँ एट से कितना गया सेवन, तो एट से चेंज कितना आया, बैकवर्ड्स गया ना, तो चेंज कितना आया माइनस वन, राइट, ओके। देखिए फिर से यहाँ पे फिर से थोड़ा ध्यान रखिएगा, थोड़ी मैं करूँ स्मॉल बनाता हूँ, ठीक है। तो पहला पॉइंट था वन एंड एट, ठीक है, यहाँ पे एट एंड वन, फिर था टू एंड सेवन, फिर था three and six and finally ऐसे ही फोर एंड फाइव। तो पहला, पहले में चेंज कितना आया एट से सेवन, अगर आप delta Y upon delta X निकालोगे, ठीक है, चेंज कितना आया, डेल्टा वाई में चेंज कितना आया, देखिए यहाँ से मैं कॉइन्स को प्लॉट कर रहा हूँ वाई एक्सिस से, ठीक है, कॉइन्स में वाई एक्सिस से प्लॉट कर रहा हूँ और जो नोट्स है वो मैं एक्स एक्सिस से प्लॉट कर रहा हूँ, ओके। तो कॉइन्स और नोट्स देखिए delta Y upon delta X, ठीक है, डेल्टा वाई कितना चेंज आया एट से सेवन, तो माइनस वन का चेंज आया, डिवाइडेड बाई यहाँ कितना चेंज आया वन से टू गया तो वन का चेंज आया, ठीक है। और ये भी मैंने आपको बोला था कि ये फंक्शन जो होती है ये मॉड फंक्शन होती है, तो जिनको, जिनका मैथमेटिक्स नहीं रहा होगा तो वो सिर्फ इतना याद रखें कि जो मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन है वो हमेशा पॉजिटिव में हम रिप्रेजेंट करते हैं, ना कि नेगेटिव में। तो मॉड का मतलब है ये दो जो लाइन्स है इस मॉड फंक्शन का मतलब है जो भी आप वैल्यू इसमें पुट करोगे वो बाहर जो आउटपुट देगा, जो भी वैल्यू निकल के आएगा वो पॉजिटिव आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए minus one by one is equal to one is to one, तो one is to one is the marginal rate of substitution, ठीक है। तो इसी तरह अब आप उसके बाद देखिए सेवन से सिक्स आया, ठीक है, सेवन से सिक्स तो कितना चेंज आया, minus one, okay, minus one. यहाँ जो बी से सी जा रहा है माइनस वन डेल्टा वाई में, टू से थ्री वन, ठीक है, तो फिर से one is to one is the marginal rate of substitution. Similarly three से फोर, सिक्स से five minus one divided by three से फोर वन, मॉड में पुट कीजिए और आंसर आएगा वन इज टू वन, ठीक है। तो अब देखिए, अब अगर मतलब मैं ये भी कहूँ कि चलिए मैंने उस उसी दुकानदार से कहा चलिए इस टेबल के अगर हम मतलब उससे बाहर भी सोचें इस टेबल से, देखिए अगर वो एट फाइव रुपीज़ कॉइन्स ले रहा है तो कितना हुआ फोर्टी, ठीक है, और उसके बाद टू फाइव रुपी नोट्स ले रहा है, ठीक। सपोज़ अब वो उसको पाँच रुपये के नोट मानिए यहाँ पे पाँच दे रहा है, ठीक है, फाइव नोट्स पाँच दे रहा है, तो कितना हुआ ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो अब ये तो नोट्स आ गए, ठीक है, notes is equal to this. Then अगर हम कॉइन्स कितनी हमें चाहिए, कॉइन्स तो ट्वेंटी फाइव से कितना आएगा, thirty five and forty five, twenty, ठीक है ना, ट्वेंटी तो अब कितना हुआ, ट्वेंटी डिवाइडेड बाई फाइव तो फोर, हाँ फोर चाहिए हमें ये अब कॉइन्स, ठीक है। अब अगर आप इसकी मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन निकालोगे, आप मतलब इस इन इसकी आप कॉम्बिनेशन बना लो, देखो फोर्टी फाइव रुपीज़ ज़रूरत है, आप कोई भी कॉम्बिनेशन ले लो, उसका जी उसकी जो मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन है हमेशा वन इज टू वन रहेगी, ठीक है। देखिए यहाँ पे फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, यहाँ C is equal to four five ज़ार ट्वेंटी, ठीक है। यहाँ क्या आया अब फाइव और फोर, तो चेंज कितना आया देखिए फाइव और फोर बीच का चेंज कितना है, वन आएगा ना हमेशा, ठीक है। अगर वो वन से फाइव गया तो ठीक है, चेंज आया, हाँ अगर हम वन से वो फाइव, हाँ वन से अगर हम फाइव कर रहे हैं, ठीक है, तो चेंज कितना आया माइनस फोर, ठीक है। लेकिन यहाँ से भी चेंज कितना आया, यहाँ से भी गया ना कितना, फोर ही तो गया, ठीक है, minus four upon four is equal to again four upon four is equal to one again, ठीक है। तो एनी कॉम्बिनेशन आप इसमें ले लो तो आपका जो आपकी जो मार्जिनल रेट ऑफ सब्स्टिट्यूशन है वो हमेशा वन इज टू वन में ही रहेगी, ठीक है। मतलब आप फाइव रुपी कॉइन और फाइव रुपी नोट, इसमें आपकी जो सेटिस्फेक्शन है वो सेम रहेगी। और इसकी जो इंडिफरेंस कर्व है वो कैसे बनती है, देखिए जो मैंने यहाँ कहा है curve of perfect substitutes, it is always straight line, ठीक है। तो इसकी जो परफेक्ट सब्स्टिट्यूट्स की कर्व हमेशा स्ट्रेट लाइन आएगी, क्यों? क्योंकि देखिए ये रेशो कांस्टेंट रहा है one is to one, one is to one, हर किसी पॉइंट पे वो, तो मतलब one is to one change जो वन इज टू वन आ रहा है तो उसका मतलब वो पॉइंट्स लाई करेंगे on the straight line, okay. So इसका जो परफेक्ट सब्स्टिट्यूट का जो ग्राफ आएगा कुछ ऐसा आता है, ठीक है।
This is the graph, okay. तो ये किन के लिए है? परफेक्ट सब्स्टिट्यूट्स के लिए, okay, for perfect substitutes, okay. तो उसके बाद जो ये, ये ग्राफ है ये किन के लिए है? जो नेगेटिवली स्लोपिंग है, तो ये किन के लिए है? जो नॉर्मल गुड्स होंगे, एप्पल मैंगो, एप्पल या banana, apple orange, mango banana, whatever, ठीक है, उनमें ये नेगेटिवली स्लोपिंग, ठीक है, कर्व्ड, तो स्ट्रेट लाइन परफेक्ट सब्स्टिट्यूट्स में। और उसके बाद अगर एल शेप्ड कभी आएगा, एल शेप्ड, ये आप याद रखिएगा ये कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स में आता है, ठीक है। कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स को हम डिस्कस करेंगे, तो जब मैं कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स पे आऊँगा उस टाइम भी मैं आपको ये थोड़ा सा डिस्कस करूँगा, लेकिन इस टाइम आप याद रखिए कि कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स वो गुड्स होते हैं जो एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं, ठीक है, मतलब एक दूसरे के बगैर वो चल नहीं सकते। जैसे एग्जाम्पल इंक एंड पेन, ठीक है, इंक एंड पेन, ओके, ये दोनों आपस में कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स है, ठीक है, मतलब जो एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते, एक दूसरे के बिना उनका कोई यूज़ इकोनॉमी में नहीं है, those are called complementary goods, ठीक है। और उसके बाद कोई और एग्जांपल अगर मैं आपको दूं, कार एंड पेट्रोल, ठीक है, car and petrol, okay, so these are what, these are complementary goods, एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं, एक दूसरे के बगैर रह नहीं सकते, तो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स, ठीक है। परफेक्ट सब्स्टिट्यूट्स जो एक दूसरे के बगैर, जो एक दूसरे के बदले परफेक्टली यूज हो सकते हैं, five rupee note and five rupee coin, okay, so this was it. तो अब यहाँ पे आप थोड़ा सा याद रखिएगा ये पॉइंट कि मतलब जो परफेक्ट सब्स्टिट्यूट्स का ये फॉर इन these complementary goods, उनकी जो ये इंडिफरेंस कर्व है वो एल शेप्ड आती है, ठीक है। तो I will discuss it जब हम डिमांड में इसको थोड़ा और अच्छे से इसका एनालिसिस करेंगे तो तब इसके रीजंस मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो now today जो हमारा और कुछ थोड़ी प्रॉपर्टी जो मैं पिछली बार स्लाइड्स में मैंने वो इनकॉर्पोरेट नहीं की थी, तो वो मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगा। देखिए वो इंडिफरेंस कर्व से ही रिलेटेड है। जैसे ये देखिए, ये आपकी वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस, ठीक है, और ये इंडिफरेंस कर्व। तो इंडिफरेंस कर्व नेगेटिवली स्लोपिंग, ठीक है, नेगेटिवली स्लोपिंग का मतलब है ये ऊपर से नीचे जा रही है, ठीक है, इसके या ये, ये नेगेटिवली स्लोपिंग अब इंडिफरेंस कर्व क्यों होती है, क्योंकि देखिए एक चीज़ डिक्रीज हो रही है, ठीक है, लेकिन दूसरी चीज़ इंक्रीज हो रही है। जब एक इंक्रीज करेगा और दूसरा डिक्रीज करेगा तो कर्व जो आएगी वो नेगेटिवली स्लोपिंग आएगी, ठीक है, नेगेटिव स्लोपिंग, ठीक है। नेगेटिव स्लोपिंग कर्व कब आएगी, जब एक चीज़ डिक्रीज और दूसरी चीज़ इंक्रीज करेगी। तो इंडिफरेंस कर्व क्या है, नेगेटिवली स्लोपिंग, ओके। तो ये पॉइंट अगर मे बी क्वेश्चन पूछा जाए कि indifference curve is, so it is negatively sloping not positively sloping, ठीक है। नेगेटिवली स्लोपिंग का मतलब है एक चीज़ डिक्रीज हो रही है तो दूसरी इंक्रीज हो रही है, जैसे कि मैंगो और बनाना, मैंगो डिक्रीज हो रहा था तो बनाना इंक्रीज हो रहा था, ओके।
So indifference curve is negatively sloping okay and दूसरी प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी जो है वो ये थी कि वो देखिए ये वाई एक्सिस तो इंडिफरेंस कर्व का जो है it is convex to the origin okay convex to the origin right अब ये कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन क्यों बनती है? कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन इसलिए बनती है it is due to law of law of diminishing marginal utility right law of diminishing marginal utility ठीक है? तो देखिए रीज़न इसका बताना आपके लिए एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ फिर भी मैं रीज़न तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन वो मैं आपको अगले लेक्चर में बताऊंगा। तब तक आप कमेंट्स में इसका रीज़न लिखिए कि जो मतलब मार इंडिफरेंस कर्व है ये नेगेटिवली स्लोपिंग सॉरी ये कॉन्वेक्स टू द ओरिजिन क्यों होती है, रीज़न क्या है कि ये indifference curve convex to the origin होती है। आप अपना आंसर कमेंट्स में पोस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद चलिए आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। This is curve of perfect substitutes. Perfect substitutes की कर्व हमेशा स्ट्रेट लाइन आएगी, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। परफेक्ट सबस्टिट्यूट्स में कई सारे क्वेश्चंस निकल सकते हैं। देखिए जैसे ये इसका ग्राफ जो है स्ट्रेट लाइन आता है और दूसरा क्वेश्चन आपका निकल सकता है इससे, ये जो है कौन परफेक्ट सबस्टिट्यूट्स है ऐसे, ठीक है। तो budget set and budget line, तो आज का टॉपिक जो है हमारा that is budget set and budget line. देखिए अब मैं आपसे कुछ आज डिस्कस करना चाहूँगा। सबसे पहले देखिए फिर से हम इसको ग्राफिकली सीखेंगे, ठीक है, बजट सेट और बजट लाइन को, ठीक है। देखिए आपके पास कोई इनकम है सपोज वाई, ठीक है, और आप मार्केट में गए, ठीक है, तो आपकी इनकम आपके लिए बार बन जाएगी, क्योंकि इसी इनकम को आप यूज़ करोगे, आपको कौन सी लेवल ऑफ सेटिस्फेक्शन चाहिए। चाहिए तो हमें सब कुछ, ठीक है, हम तो हाई हायर हाईएस्ट से हाईएस्ट सेटिस्फेक्शन चाहते हैं। मार्केट में जाए तो चाहे कि पूरी मार्केट ही खरीद ले, लेकिन हमारी इनकम बाहर है, हम ऐसा नहीं कर सकते। तो उस लिमिटेड इनकम से हम लिमिटेड गुड्स या लिमिटेड सर्विसेज परचेज कर सकते हैं, ठीक है। अब जो हमारी इनकम है, ठीक है, हम इसको कैसे खर्च करें, ठीक है, तो ये हमारा बनता है budget, right. Okay, budget is the upper limit of the income जो हमारे जेब में है। जब हम मार्केट में जाते हैं, जितनी जितनी इनकम आपके पास है और जितना आप उससे परचेज कर सकते हो, that is your budget in simple terms, ठीक है। तो अब हम सपोज डिस्कस करते हैं कि देखिए अब सपोज किसी चीज़ की वैल्यू, उसका प्राइस पी वन है, ठीक है। Price is the amount which consumer has to pay, ठीक है, पी वन है, ठीक है। और ऐसे ही हम दूसरे कमोडिटी की उसकी प्राइस पी टू मानते हैं, ठीक है। अगर सपोज आप मतलब देखिए पी वन ये प्राइस है, ओके, अब अगर आप सपोज मतलब कुछ खरीदते हो, जैसे मतलब आपने ऑरेंजेस परचेज की तो एक दर्जन कितने कितने रुपए का, ठीक है, ऐसी कितने डजन आप परचेज करोगे, सपोज एक डजन का पी वन तो एक्स डजन का एक्स टाइम्स पी वन, ठीक है। ऐसे ही किसी कमोडिटी का प्राइस एक, उसके एक यूनिट का प्राइस पी वन था तो total P one times X, इसी तरह इसी तरह P two times X two, ठीक है, इसको एक्स वन और इसको एक्स टू मानते हैं, ठीक है। अब जो देखिए क्या होगा, अब ये जो पी वन, ये दो कमोडिटीज आप खरीद रहे हो, पी वन एक्स वन, ठीक है, एक्स वन का मतलब है कितने यूनिट्स हम टोटल परचेज कर रहे हैं, पी वन का मतलब है पर यूनिट प्राइस क्या है, ठीक है, तो इसे कंफ्यूज मत होना। उसके बाद पी टू एक्स टू, ठीक है, तो ये जो है ये मतलब P one X one plus P two X two, ये हमेशा किसके किसके बराबर होगा, या तो आप ये जो आप ये तो आपकी इनकम रिप्रेजेंट करता है जो आप खरीद रहे हो, तो जो आप खरीद रहे हो that will be less और equal to M. Now what is M? M is the money और it is the income you have, क्योंकि आप तो अपनी इनकम के बराबर या अपनी इनकम से कम खरीद सकते हो, ठीक है। सपोज जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल ले लीजिए, ठीक है, पी वन आप रख लीजिए, सपोज मतलब आप कुछ ऑरेंजेस और एप्पल्स परचेज कर रहे हो, ठीक है, one dozen of one oranges और बनानाज मानिए, वन डजन ऑफ ऑरेंज उसका कॉस्ट सपोज टेन है, तो आप टू टू खरीद रहे हो, टेन इंटू टू, ठीक है, कितना हुआ? ट्वेंटी, टेन टेन एक डजन का प्राइस है और टू डजन आप खरीद रहे हो, ठीक है, तो हो गया ट्वेंटी, ठीक है, plus P two into X two. तो सपोज आप ये आप मान लीजिए ऑरेंजेस और ये बनानाज, तो बनानाज का क्या होगा, सपोज आप एक डज़न उसका फाइव का फाइव का मान लीजिए और एक्स टू मान लीजिए आप उसके भी दो खरीद रहे हो, तो कितना? टेन, ठीक है, तो ट्वेंटी प्लस टेन तो is equal to, it will be equal to thirty, ठीक है, तो थर्टी रुपीज़ आपको पे करने हैं for purchasing two dozen of this and two dozen of bananas, okay. तो इस थर्टी, ये थर्टी क्या बन गया, ये आपका एम है, ठीक है। या तो आप इस थर्टी को थर्टी का पूरा थर्टी खर्च करोगे या इस थर्टी से कम करोगे, ठीक है। ये जो मैंने आपको एग्जांपल दी थी, देखिए ये एम क्या करता है रिप्रेजेंट, जो आपके पास टोटल इनकम है। या तो आप अपनी इनकम के मतलब सारी इनकम खर्च कर दोगे या फिर आप अपनी इनकम से कम करोगे, ठीक है, उससे ऊपर तो आप जा नहीं सकते क्योंकि उतनी इनकम आपकी है नहीं। So this represents our budget, okay. So this is the inequality, तो ये यहाँ पे इनइक्वालिटी है P one X one plus P two X two is less और इक्वल टू एम, ओके। तो अब इसका मतलब क्या है बजट का, the consumption bundle is available to the consumer. Now what do I mean by this, देखिए यहाँ आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, यहाँ पे अब हमारी वाई एक्सिस और यहाँ पे हमारी एक्स एक्सिस, ठीक है। ये मानिए कोई भी कमोडिटी है हमारे पास, ठीक है, जैसे यहाँ पे कुछ भी mango banana, okay, so these are these, okay. तो अब क्या होगा, देखिए विच यहाँ पे मैंने आपको बोला था पिछली बार कि देखिए ये अगर हम लाइन बनाएंगे, ठीक है, ये हमारी Budget Line बन गई, तो हम इस Budget Line जो हमारी है हम इसी Budget Line पे कंज्यूम कर सकते हैं। मतलब क्या है कि देखिए जो ऊपर का एरिया है, जो इस Budget Line से, जो इस लाइन से जो मैंने लाइन डाली ये स्ट्रेट लाइन, इससे ऊपर जो एरिया है वो हम कंज्यूम नहीं कर सकते क्योंकि उतनी इनकम नहीं है। लेकिन ये इनइक्वालिटी जो रिप्रेजेंट करती है P one X one plus P two X two less और इक्वल टू एम, तो इसका मतलब है इस लाइन पे आप परचेज कर सकते हो और इस लाइन के बैकवर्ड जो भी एरिया ये एनक्लोज हो रहा है, जो मैं शेड कर रहा हूँ, this you can consume, यहाँ पे आप बिल्कुल कंज्यूम कर सकते हो, ठीक है। कर्व जितना एरिया इसमें क्लोज हो रहा है उस पर आप कंज्यूम कर सकते हो, लेकिन कर्व के ऊपर का एरिया वो आप कंज्यूम नहीं कर सकते। और इस लाइन पे जो Budget Line पे जो पॉइंट्स आ रहे हैं उन पे भी आप कंज्यूम कर सकते हो, ठीक है। I hope कि ये आपको समझ आया होगा। This can be consumed, okay, and this line, इस लाइन पे भी जो, जो पॉइंट्स है वो भी आप कंज्यूम कर सकते हो, ठीक है, लेकिन लाइन से ऊपर नहीं जा सकते क्योंकि उतनी इनकम हमारे पास नहीं है, ओके। तो ये था about the Budget Line, okay. तो उसके बाद हम अब थोड़ा और मूव करेंगे। देखिए जैसे फिर से यहाँ पे अगर थोड़ी एग्जांपल ले लेंगे हम, देखिए जैसे ये वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस, ठीक है। तो आपके पास मान लीजिए आपके पास कोई इनकम है सपोज फिफ्टी रुपीज़ की, तो आप फिफ्टी रुपीज़ आपको एक डज़न आपको इसको डिस्ट्रीब्यूट करना है। सपोज आप कुछ ट्वेंटी का ख़रीद रहे हो और कुछ थर्टी का, या इसी तरह कुछ आप थर्टी फाइव कुछ फिफ्टीन, तो इसी तरह बहुत सारी कॉम्बिनेशन इसमें बनेंगी। और जैसे आप उन पॉइंट्स को जैसे ट्वेंटी और ट्वेंटी और यहाँ से मानते हैं ट्वेंटी और ऐसी कोई यूनिट थर्टी जैसे, ठीक है, ट्वेंटी थ्री मानिए, ट्वेंटी और थ्री, ठीक है, उसके बाद थर्टी फाइव एंड टू मान लीजिए, ठीक है। ऐसे ही ऐसे जब आप इन पॉइंट्स को ज्वाइन करोगे तो आपकी ये Budget Line बनेगी। लेकिन हाँ, एम आपको दिया होगा, मतलब आपके पास कितनी इनकम है वो ऑलरेडी हमें पता होता है, तो उसी इनकम के हिसाब से हम ये सेट्स बनाते हैं, ठीक है। तो जो भी अब इस लाइन पे हम परचेज कर सकते हैं, those are called consumption bundle. Suppose दो कमोडिटीज है, यहाँ से मान लीजिए, यहाँ से मान लीजिए मैंगो और यहाँ से मान लीजिए बनाना, ठीक है। और ये तो हाँ, इस पॉइंट पे देखिए सपोज यहाँ पे फिफ्टीन क्वांटिटीज ऑफ, ठीक है, फिर से वन सेकेंड, देखिए ध्यान से इस ग्राफ को आप देख ली देख लीजिएगा, ठीक है।
ये मान ये मान लीजिए आपकी वाई एक्सिस और ये आपकी एक्स एक्सिस, ठीक है। और यहाँ से हम मेजर कर रहे हैं क्वांटिटी ऑफ मैंगोज और यहाँ से हम मेजर कर रहे हैं क्वांटिटी ऑफ बनानास, ठीक है। आपके पास कोई भी फिक्स्ड इनकम है, फिफ्टी मान लीजिए, हंड्रेड मान लीजिए, जो भी है, तो वो मैंने आपको अभी दिखाया कि अगर आपके पास कोई भी इनकम है, सपोज फिफ्टी है, तो आप मतलब उसे डिफरेंट कॉम्बिनेशंस खरीद सकते हो, ठीक है, है कि नहीं। आप चाहे एक dozen of mango, one dozen of banana, two dozen of mango, three dozen of banana, ऐसे करके अपनी इनकम को उस पर डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो, ठीक है। तो वो हमारी Budget Line बनती है, ठीक है। तो अब जो यहाँ पे मुझे थोड़ा डिस्कस करना था Budget Line का, देखिए ये जो मैंगोस है और ये बनानास, ठीक है। आप यहाँ इसका, इसकी कुछ क्वांटिटी डिक्रीज़ हो रही है और इसकी कुछ क्वांटिटी हम इंक्रीज़ करें, बट यहाँ पे आप याद रखिएगा, देखिए ये इंडिफरेंस कर्व नहीं है, यहाँ पे हम इंडिफरेंस कर्व को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे, यहाँ हम Budget Line को रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि मतलब अपने गिवन बजट से हम कितना खरीद सकते हैं, ठीक है, वो हमारी Budget Line रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे आपकी Budget Line, ठीक है। अब जो भी पॉइंट्स इस कर्व पे लाई करेंगी, ठीक है, जो भी पॉइंट्स इस कर्व पे लाई करेंगी, सपोज यहाँ पे मान लीजिए, यहाँ पे मान लीजिए फिफ्टीन या वन, ठीक है, और यहाँ पे मान लीजिए, यहाँ पे मान लीजिए आप टू एंड थर्टीन, इसको थोड़ा यहाँ वन एंड फिफ्टीन, ठीक है, ऐसे करके, ठीक है, एक्स एंड वाई, ठीक है। तो जो भी कॉम्बिनेशन आप विद द गिवन इनकम, ठीक है, with the given income Y से आप जो भी कॉम्बिनेशन इस कर्व पे खरीद सकते हो, those are called as the consumption bundles, ठीक है। तो कंजप्शन बंडल का मतलब क्या है, जो भी हमारी मतलब लाइन है, जो हमारी, ये देखिए कंजप्शन बंडल जो है किसी भी जगह ट्रू होता है, चाहे इंडिफरेंस कर्व की बात करें या Budget Line की। इसका मतलब है दो कमोडिटीज़ की कॉम्बिनेशन, ठीक है। जैसे आपने प्रोबेबिलिटी में भी पढ़ा होगा, अगर मतलब हम, हमारे पास सपोज हमारे पास ऐ-, ऐसी कोई अमाउंट है फिफ्टी रुपीज़, ठीक है, इसको हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं ओवर द, इसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं ओवर आवर नीड्स, ठीक है, लेकिन हमें इसी इनकम के इनकम तक ही रहना है, इससे आगे हम नहीं जा सकते, ठीक है, क्योंकि हमारी उतनी इनकम नहीं है। तो यहाँ पे जो अगर हम इसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, जैसे ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव इसका सेट बन सकता है, ठीक है, ट्वेंटी एंड थर्टी इसका सेट बन सकता है, ठीक है, और इसी तरह टू और कोई सेट आप बना सकते हैं, ठीक है, टेन एंड फोर्टी, ठीक है। तो ये सेट जो है twenty thirty, thirty forty, twenty five, twenty five, ये पॉसिबल है। ये हम इस इनकम से मतलब इससे जो है ये सेट्स हम बना सकते हैं। तो इन्हीं सेट्स को जैसे twenty five, twenty five, twenty thirty और टेन फोर्टी, इसको आप जब यहाँ कर्व पे रिप्रेजेंट करोगे, ठीक है। ये मान लीजिए एक पॉइंट, ये दूसरा, ये तीसरा, ठीक है। तो ये पॉइंट्स जो है ये रिप्रेजेंट करते हैं कंजप्शन बंडल्स, ठीक है। They represent our consumption bundles. तो यहाँ कंजप्शन बंडल का मतलब है Budget Line पे जो भी हम खरीद सकते हैं या जो हम कंज्यूम कर सकते हैं विद the given income, या तो अपनी इनकम से कम खर्च करेंगे या फिर अपनी इनकम के बराबर इस लाइन पे खर्च करेंगे। और जो भी हम परचेज़ करेंगे, जो भी कॉम्बिनेशन हम परचेज़ करेंगे, उसका वो एक बंडल बनाता है, एक कंजप्शन बंडल बनाता है। जैसे यहाँ पे मान लीजिए इसका कोई वैल्यू रख लीजिए आप, ठीक है। जैसे इसका वैल्यू मान लीजिए यहाँ पे वन, यहाँ पे फिफ्टीन, तो क्या आएगा वन एंड फिफ्टीन, ठीक है। ये एक्स पॉइंट, ये Y point, okay. I hope कि आपको ये समझ आया होगा, ठीक है। तो ये था Budget Line के बारे में थोड़ा, ठीक है। अब यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है हमारा, that is the optimal choice of the consumer. What is the optimal choice of the consumer, okay. See यहाँ पे आप, आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा मेरी तरफ। अगर ये हमारी, अगर ये हमारी वाई एक्सिस है और ये हमारी एक्स एक्सिस है, ओके, और यहाँ हमारी, ये हमारी Budget Line है, ओके। तो अब अगर आप देखोगे, देखिए ये आप सपोज कोई इंडिफरेंस कर्व बनाइए, ठीक है। देखिए indifference curve, okay, and this, okay, तो यहाँ से भी एक इंडिफरेंस कर्व बन सकती है, ओके। देखिए मैंने Budget Line बनाई, ठीक है, और मैंने क्या किया, और मैंने इंडिफरेंस कर्व्स बनाई, ठीक है। अब इस बजट का ऑप्टिमल पॉइंट हमें निकालना है, तो ऑप्टिमल पॉइंट का मतलब क्या है, ठीक है। देखिए फिर से आप थोड़ा इसको, इस फिगर को देखिएगा अच्छे से। देखिए I am discussing the optimal choice of the consumer, मतलब चॉइस जहाँ पे ऑप्टिमम चॉइस, जहाँ पे highest satisfaction within the budget consumer को कहाँ मिलेगी, ठीक है। ये पॉइंट आप इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। देखिए ये हमारी वाई एक्सिस और ये हमारी एक्स एक्सिस, ठीक है, हमारी एक्स एक्सिस। ये आप मान लीजिए ये इंडिफरेंस कर्व्स है, ठीक है, और ये इंडिफरेंस कर्व है और ये इंडिफरेंस कर्व है, ठीक है। और अब आप Budget Line को हमें प्लॉट करना है, ठीक है। देखिए अब मान लीजिए आपकी Budget line यहाँ से पास हो रही है, ठीक है। तो देखिए तो यहाँ थोड़ी स्पेस कम है तो एडजस्ट आप कर लीजिए। देखिए यहाँ जो ये कर्व है इसको मान लीजिए वन टू एंड थ्री, तो यहाँ पे बजट लाइन ने कहाँ पे टच किया इंडिफरेंस कर्व को। अगर हम देखेंगे, देखिए बजट लाइन ने फर्स्ट इंडिफरेंस कर्व को भी टच किया इस पॉइंट पे, इसको मान लीजिए आप ए पॉइंट नाम रख लीजिए, और इस पॉइंट पे इसको आप बी नाम रख लीजिए, और यहाँ पे, ठीक है, यहाँ तो इसको आप नाम रख लीजिए सी पॉइंट, ठीक है। तो बजट लाइन ने कहाँ कहाँ पे टच किया इंडिफरेंस कर्व को। बजट लाइन ने टच किया एक तो इंडिफरेंस कर्व वन, वन को दो, दो पॉइंट्स पे ए और बी पे, ठीक है। देखिए एक तो बजट लाइन है, जितनी बजट लाइन हमारी इनकम दिखाता है, हमारी इनकम कितनी है वो हमने प्लॉट की एज स्ट्रेट लाइन। उसके बाद हमें इसी ग्राफ में हमने इंडिफरेंस कर्व्स दिखाई, ठीक है। इंडिफरेंस कर्व्स हम कहीं भी दिखा सकते हैं कि सेट वो हायर सेटिस्फेक्शन लेवल दिखाता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे इंडिफरेंस कर्व वन पे सबसे कम सेटिस्फेक्शन होगी, लेकिन टू से वन से ज़्यादा सेटिस्फेक्शन होगी, और इंडिफरेंस कर्व थ्री पे सबसे ज़्यादा सेटिस्फेक्शन होगी। लेकिन यहाँ जो हमारी बजट लाइन है वो कहाँ टच कर रही है, जहाँ हमारी बजट लाइन इन पॉइंट्स को टच करेगी वही पॉइंट्स, वो पॉइंट्स पॉसिबल है हमारे लिए, मतलब उतनी इनकम है कि हम उस पर परचेज कर सकते हैं या हम उस पर अपनी सेटिस्फेक्शन दूर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मान लीजिए यहाँ पे देखिए आपकी बजट लाइन, आप मान लीजिए कि आपकी बजट लाइन आपके पास सिर्फ फिफ्टीन रुपीज़ है, ठीक है। और यहाँ पे कोई वाटर बॉटल है जो टेन की है, ठीक है, जो लोअर इंडिफरेंस कर्व है उस पर मान लीजिए कोई वाटर बॉटल टेन की है, और इस पे मान लीजिए इस बजट लाइन पे फिफ्टीन की है, तो आप फिफ्टीन वाली भी परचेज कर सकते हो और टेन वाली भी। लेकिन आई सी थ्री पे अगर कोई वहाँ पे मतलब वाटर बॉटल आप मान लीजिए ट्वेंटी फाइव या ट्वेंटी की है तो वो आप परचेज नहीं कर सकते क्योंकि आपकी टोटल इनकम फिफ्टीन है, ठीक है। तो देखिए फिर से मैं थोड़ा ये ग्राफ आपको समझाना चाहूँगा। देखिए यहाँ पे ये वाई एक्सिस और यहाँ पे एक्स एक्सिस, ठीक है। ये हायर इंडिफरेंस कर्व ये आप परचेज नहीं कर सकते, और उसके बाद देख लीजिए ये आपकी लोअर, ये आपकी दूसरी इंडिफरेंस कर्व और ये तीसरी इंडिफरेंस कर्व, ओके। देखिए अब आप अपनी बजट लाइन अगर आप ड्रा करोगे, देखिए ऐसे आप कीजिए, ठीक है। तो बजट लाइन ने इंटरसेक्ट किया इन दो इंडिफरेंस कर्व्स को, वन टू एंड थ्री, ठीक है। लेकिन आ, किन को इंटरसेक्ट बजट लाइन ने सिर्फ वन और टू को किया है, क्योंकि हमारी इनकम उतनी है कि हम वन या टू पे परचेज कर सकते हैं। तो अब जो ऑप्टिमल पॉइंट है, ऑप्टिमल पॉइंट का मतलब क्या है, आपका ऑप्टिमल पॉइंट आएगा दिस पॉइंट, ठीक है। ये जो हायर इंडिफरेंस कर्व टू है उसका जो उस पर ये टेंजेंशियल होगी, ये आप देख सकते हो, दिस इज टेंजेंशियल, ठीक है, टेंजेंशियल बन रही है। तो जो लोअर इंडिफरेंस कर्व है, देखिए हम वो कंज्यूमर यहाँ भी कंज्यूम कर सकता था पॉइंट ए पे, यहाँ भी कंज्यूम कर सकता था पॉइंट बी पे, लेकिन वो कंज्यूम करेगा, प्रेफर करेगा वो पॉइंट सी। क्यों? क्योंकि देखिए ये जो आई सी वन है इसका जो पॉइंट ए और बी है वो जो इंडिफरेंस कर्व टू से नीचे आ रही है उस पर लाई कर रही है, लेकिन टू पे मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन मिलेगी, ठीक है। मान लीजिए कि बंदा बहुत थर्स्टी है तो वो चाहता है कि नहीं फिफ्टीन की आ, कोई वाटर बॉटल पी लूँ तो उसे मे बी कि थर्स्ट ज़्यादा ख़त्म हो जाए देन की दिस वन, ठीक है। या ऐसे आप इसमें कोई दो कमोडिटीज़ ले लो, सपोज़ आप एग्जाम्पल ले लीजिए यहाँ पे टू चॉकलेट्स की, ठीक है। देखिए यहाँ पे ये वाई एक्सिस और यहाँ पे एक्स एक्सिस, ठीक है। यहाँ पे आप एग्जाम्पल ले लीजिए, देखिए जैसे ये लोअर इंडिफरेंस कर्व और ये हायर इंडिफरेंस कर्व, ठीक है। यहाँ पे बजट लाइन, ठीक है। बजट लाइन ने इन कर्व्स को कहाँ इंटरसेक्ट किया, इस कर्व को दो पॉइंट्स पे किया और इस कर्व को यहाँ जो मिड पॉइंट है, जो टेंजेंशियल यहाँ से लाइन गिरी तो वो जो है वो ऑप्टिमल पॉइंट होगा कंज्यूमर का, ठीक है। तो ऑप्टिमल पॉइंट का मतलब क्या है, वहाँ उसको ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिलेगी। देखिए आप ये मान लीजिए आप ये कोई चॉकलेट है, जैसे कोई भी कोई सस्ता वाला दो रुपये वाला चॉकलेट और ये है पाँच रुपये वाला चॉकलेट, लेकिन आपके पास पाँच रुपये है तो आप प्रेफर क्या करोगे, पाँच पे कंज्यूम करना पसंद करोगे, क्योंकि वहाँ जो देखिए यहाँ पे वन और टू, तो ज़्यादा ज़्यादा जो सेटिस्फेक्शन मिलेगी वो दूसरी वाली इंडिफरेंस कर्व पे मिलेगी। इसलिए जो बजट लाइन का पॉइंट उस कर्व पे लाई करेगा वही आपका ऑप्टिमम पॉइंट होगा। ये ऑब्जेक्टिव आ सकता है कि जो ऑप्टिमम पॉइंट है उसके बाद optimum optimal choice of the consumer, वो तो ये पहले याद रखना है कि पहले वो जब टच करेगी वो हायर इंडिफरेंस कर्व पे जो पॉइंट लाई करेगा वही ऑप्टिमल चॉइस होगी, और वो ऑप्टिमल चॉइस हमेशा टेंजेंशियल टू द उस इंडिफरेंस कर्व पे होती है जिस पे हम कंज्यूम करना चाहते हैं, ठीक है। लेकिन हाँ, अब यहाँ पे और एक बात याद रखिएगा थोड़ा, देखिए ये वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे ये बजट लाइन, ठीक है, ये इंडिफरेंस कर्व और ये ये इंडिफरेंस कर्व, ठीक है, इसको ज्वाइन कीजिए, ठीक है, यहाँ पे, ओके। तो यहाँ लेकिन हाँ, अगर ये इंडिफरेंस कर्व है, जैसे कि अब इस इंडिफरेंस देखिए, लेकिन लाइन कहाँ लाई कर रही है, वो लाई कर रही है वन और टू पे, लेकिन ये हमारी पहुँच से बाहर है। थ्री इंडिफरेंस कर्व पे हम कंज्यूम नहीं कर सकते क्योंकि हमारी बजट जो है वो सिर्फ वन और वो सिर्फ टू तक कंज्यूम कर सकती है। जैसे कोई सस्ता वाला चॉकलेट दो रुपये का, पाँच रुपये का कोई अच्छा सा मंच, देखिए यहाँ पे रख लीजिए कोई, आप रख लीजिए पचास वाला, अक्सर जो चलिए छोड़िए, यहाँ पे जो आप पचास वाला चॉकलेट रखेंगे तो मतलब आपके पास मान लीजिए सिर्फ पाँच रुपये है तो पाँच पे आप कंज्यूम कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे तो वो ऑप्टिमल पॉइंट दूसरी वाली इंडिफरेंस कर्व पे आएगा, ठीक है। लेकिन जो तीसरी इंडिफरेंस कर्व है उस पर पचास वैल्यू है, लेकिन आपके पास इनकम कितनी है, खाली फाइव रुपीज़। तो जो पॉइंट्स लाई नहीं करेंगे बजट लाइन पे वो आउट ऑफ रीच है, वो हम कंज्यूम नहीं कर सकते, परचेज नहीं कर सकते, ठीक है। तो देखिए यहाँ फिर से, ठीक है, ये बजट लाइन, ओके, ये मान लीजिए हमारी इंडिफरेंस कर्व इस पे टच किया, ये मान लीजिए ऑप्टिमम पॉइंट, लेकिन ये इंडिफरेंस कर्व पे हम नहीं जा सकते क्योंकि बजट लाइन नीचे है और जो इससे नीचे एरिया होगा वो कंज्यूम कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ तो बजट पे जितना बजट है सारा का सारा हम इंडिफ हम खर्च करें या फिर उससे कम भी कर सकते हैं, लेकिन ऊपर से उतनी इनकम तो है नहीं, ये हम कंज्यूम नहीं कर सकते क्योंकि इतनी इनकम हमारे पास नहीं है, ठीक है। तो चॉकलेट्स की एग्जांपल याद रख लीजिएगा, जो सबसे नीचे होगा दो रुपये वाला चॉकलेट, फिर पाँच रुपये वाला, फिर पचास रुपये वाला। तो आपकी इनकम कितनी है, पाँच रुपये, ठीक है। आप दो वाला भी खरीद सकते हो और पाँच वाला भी खरीद सकते हो, लेकिन सेटिस्फेक्शन किससे मिलेगी ज़्यादा, वो पाँच वाले से मिलेगी। पचास वाला आप खरीदना चाहते थे लेकिन उतनी इनकम, लेकिन उतनी इनकम हमारे पास है नहीं। ओके, सो I hope कि आपको बजट लाइन और इसका ऑप्टिमल पॉइंट जो मैंने डिस्कस किया ये आपको समझ आया होगा। आप इस कमोडिटी को देख सकते हो, ठीक है। देखिए यहाँ पे commodity Y and commodity X, तो देखिए यहाँ ऑप्टिमल पॉइंट जो ये ई पॉइंट है, ई पॉइंट यहाँ जो है, ई जो इसने दिखाया है, this is the optimal point, ठीक है। तो मे बी कि ऐसी ग्राफ आपको एग्जाम में दी जाए और आपको ऑप्टिमल पॉइंट बताने को बोले, तो ऑप्टिमल पॉइंट वही होगा जो मतलब जो हायर इंडिफरेंस कर्व पे जब बजट लाइन जहाँ टच करेगी that will be the optimum point, ठीक है। तो ऑप्टिमम पॉइंट जहाँ पे ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिलेगी वो हायर इंडिफरेंस कर्व पे मिलेगी, ना कि लोअर इंडिफरेंस कर्व पे, ओके। तो ऊपर वाली इंडिफरेंस कर्व ई से ऊपर वो पॉसिबल नहीं है क्योंकि उतनी इनकम नहीं है। देखिए आई सी थ्री पे इनकम नहीं है, आई सी टू पे ऑप्टिमल पॉइंट, उसका जो टेंजेंशियल पॉइंट, तो ऑप्टिमल पॉइंट टेंजेंशियल होता है to the to the indifference curve, या वो कर्व जहाँ पे हम कंज्यूम कर रहे हैं। और आई सी वन अगर आप देखोगे वहाँ दो पॉइंट्स पे वो टच कर रहा है कर्व, लेकिन उसकी सेटिस्फेक्शन कम है, वो हम कंज्यूम नहीं करना चाहते, ठीक है, ओके। तो एग्जाम्पल मैंने दे दी, दो रुपये का चॉकलेट वन, फिर फाइव, फिर फिफ्टी। फिफ्टी कंज्यूम नहीं कर सकते, इनकम नहीं है, फाइव कंज्यूम करेंगे, इस पर ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिलेगी, ऑप्टिमल पॉइंट फाइव पे लाई करेगा और इस, और इस पॉइंट पे वो क्या होगा, टेंजेंशियल होगा। और टू जो है उस पर क्या, वो हम, वो भी हम कंज्यूम कर सकते हैं, लेकिन सेटिस्फेक्शन वहाँ पे कम है, ठीक है। तो मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन, ऑप्टिमल पॉइंट क्या दिखाता है, maximum satisfaction with the given budget. जो आपके पास इनकम है उससे आप कितना मैक्सिमम मैक्सिमम आप कितना सेटिस्फेक्शन, सेटिस्फेक्शन उसे डिराइव कर सकते हो। So this is the optimal choice of the consumer and this is all about the budget line, okay. तो I hope कि आपको ये समझ आया होगा। एंड विद this हमने इंडिफरेंस कर्व और budget line, optimal choice of the consumer, ये हमने कंक्लूड किया। And now in the next lecture I will be coming with an important topic that is your demand and demand analysis. और बाकी इन मैं नोटिस आपके लिए प्रिपेयर करूँगा, ठीक है। मैं मतलब सोच रहा था कि माइक्रो इकोनॉमिक्स ये कंप्लीट हो जाए तो उसके बाद नोट्स मैं आपको इन कंसाइज वे दूंगा ताकि मतलब आपको भी, आपके लिए भी पढ़ना आसान हो, ठीक है, क्योंकि ऐसे एक एक लेक्चर का नोट देना ये थोड़ा बल्कि हो सकता है। ओके, सो अब थैंक यू, आज इतना ही। तो अगर आपको ये ये वीडियो पसंद आए इसको लाइक करें, शेयर करें, ठीक है, and thank you, have a good day.